नमस्कार, आज हम NCERT सिक्स क्लास का फिफ्थ लेसन करेंगे, जो कि पृथ्वी के प्रमुख प्रमंडल के बारे में बताता है। जैसे हम जब पृथ्वी का अध्ययन करते हैं, जब पृथ्वी का अध्ययन करते हैं तो हम जैसे एक लिथोस्फीयर होता है, का हाइड्रोस्फीयर होता है, ऐसी इन चीज़ों के बारे में हम पढ़ते हैं। जैसे प्री भूमंडल क्या होता है कि जैसे तीन कंपोनेंट होते हैं मेन, हाइड्रो, एटमॉस्फेयर और लिथोस्फीयर, P H E R E, ये तीन कंपोनेंट मेन होते हैं। जैसे जब पृथ्वी की सतह एक ऐसी सतह है जिसमें पर्यावरण के तीन महत्वपूर्ण घटक आपस में मिलते हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, वो मतलब एक दूसरे के साथ क्रिया करते हैं। और पृथ्वी के ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं उसको क्या कहते हैं, भूमंडल कहते हैं। जो एक पतली सी जो मिट्टी की चट्टानों से जैसे बनी हुई एक परत है उसको क्या कहते हैं, भूमंडल कहते हैं, भूमंडल कहते हैं। जैसे इसमें क्या होता है कि जो भूमंडल है इसमें जैसे गैस है, जो गैसों की एक परत है, गैसों की परत को क्या कहेंगे हम, वायुमंडल कह देंगे। ऐसे ही जैसे जैसे जब ये बताया जाएगा कि भूमंडल के बारे में फिर से दोबारा से बता रखा है कि एक जो आ, मतलब जो ठोस भाग है जो उसको क्या कहा जाता है, जो भूपर्पटी जो चट्टानों की पतली सी परत होती है वो जो जीवों के लिए पोषक तत्व पाए जाते, जिसमें जीवों के लिए पोषक तत्व पाए जाते हैं, उसको क्या कहते हैं, भूमंडल। इसको दो भागों में बांटा जा सकता है, जैसे कुछ जैसे स्थलीय भाग हैं और कुछ महा जैसे महाद्वीपीय भाग हैं और कुछ महासागरीय भाग हैं। जैसे ऐसे महाद्वीप हैं तो कहीं महासागर भी हैं। तो जो पतली परत है जो मिट्टी की, वो महासागरों के नीचे भी है और यहाँ भी है। तो ये महाद्वीपीय है और ये महासागरीय है, ये आपस में एक दूसरे के साथ क्रिया करते हैं और इस प्रकार एक भूमंडल का निर्माण होता है। ये मैप वैसे दिखाया गया है, जैसे इसमें मैप में बताया गया है कि भाई यूरोप है, ये ये यूरोप है, एशिया है, अफ्रीका है, दक्षिण अमेरिका है, उत्तर अमेरिका है, अटलांटिक सी है जो कि एस की शेप में है, और ये प्रशांत महासागर है और ये हिंद महासागर है। प्रशांत महासागर जैसे ये और ये दोनों प्रशांत महासागर हैं। जैसे जब हम पृथ्वी को थ्री डी से टू डी में करते हैं तो ये ऐसे इसकी शेप आ जाती है, ये इधर भी, और जैसे हम इसको ला के ऐसे जोड़ेंगे तो ये प्रशांत महासागर इकट्ठा बन जाएगा।
अब इसमें जैसे थोड़ा-थोड़ा एक्सप्लेन किया गया है, जैसे एक तो ये बताया है कि जो विश्व का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है और जो सबसे, जो नीचे एक ट्रेंच कह सकते हैं या गर्त कह सकते हैं, वो नीचे सबसे कौन सी है। जो ये बताया कि जो माउंट एवरेस्ट है, जो 8848, जो कि 8848 मीटर ऊंचाई पर है, जो कि सबसे ऊंचा शिखर माना जाता है, जो पृथ्वी का सबसे ऊंचा शिखर माना जाता है। और फिर ये बताया कि जैसे प्रशांत महासागर में, प्रशांत महासागर में एक मैरियाना, मैरियाना करके M A R I A N A Mariana करके एक ट्रेंच मिलती है, ट्रेंच मिलती है, जिसकी, जिसकी गहराई कितनी है, 11022 मीटर जिसकी गहराई है। इसमें यही बताया है। फिर ये, जो इसमें एक अमेजिंग से फैक्ट बताता है NCERT हमेशा, तो ये बताया कि 29 मई 1953 को जो न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी हैं और इंडिया के हैं जो तेंजिंग नोर्गे करके जो शेरपा हैं, वो सबसे ऊंचे शिखर हैं जो माउंट एवरेस्ट, उसके ऊपर पहली बार चढ़े थे। तो ये डेट बहुत ही महत्वपूर्ण रहती है ऐसे 29 मई, 29 मई 1953। फिर ऐसे बताया कि जापान की कोई एक औरत है जो जुंको तबई करके है, जो महिला है, जो 1970, जो 16 मई 1975, ये 16 मई, 16 मई 1975। और फिर इंडिया की है क्या है, बछेंद्री पाल, 23 मई 1984 को। ये जैसे तीन डेट हैं कि जिसमें इसमें पहला व्यक्ति है, ये पहली वर्ल्ड की वुमेन है और ये पहली इंडिया की वुमेन है जो कि सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पे चढ़े थे, जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पे सबसे पहले फतेह की थी। फिर जैसे महाद्वीपों के बारे में बताया है कि महाद्वीप कितने हैं, टोटल 7 महाद्वीप हैं। और जैसे सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, एशिया है, और दूसरे नंबर पर जैसे अफ्रीका आता है। जैसे इनका कई बार सीक्वेंस भी पूछ लिया जाता है कि सबसे बड़ा कौन सा है, सबसे छोटा कौन सा है, ऐसे ही। और एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तर अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका, ये दिए गए हैं। तो जैसे फिर ऐसे बताया कि एक एक के बारे में थोड़ा थोड़ा जैसे डिस्क्रिप्शन दिया है। जैसे ये कहा है कि एशिया, एशिया सबसे बड़ा महाद्वीप है, पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल का कितना तिहाई भाग में फैला हुआ है, मतलब एक तिहाई भाग में फैला हुआ है, लगभग 33% एरिया एशिया ही कवर करता है और जो कि पूर्वी गोलार्ध में पड़ता है। और इसमें कौन सी रेखा? कर्क रेखा, कर्क रेखा इसके इसके बीच में से गुजरती है, जो कि इंडिया के भी बीच में से गुजरती है। कौन सी रेखा है वो? कर्क रेखा है। और जैसे इसमें बताया है कि यूराल पर्वत है जो यूरोप को एशिया से अलग करता है, इसके बारे में बताया है। और जो जो भाग यूरोप और एशिया का जहाँ से मिलता है, यूरोप और एशिया का जहाँ मिलता है, उसको क्या कहा जाता है? यूरेशिया कहा जाता है। फिर सेकंड नंबर पे बताया है कि यूरोप के बारे में। यूरोप है जो एशिया से बहुत छोटा है। यह महाद्वीप एशिया के पश्चिमी पश्चिम भाग में स्थित है। जो आर्कटिक वर्थ है, जो कि साढ़े छियासठ साढ़े छियासठ नॉर्थ है, वो इससे होकर गुजरता है और ये तीनों साइड से जल से घिरा हुआ है, ऐसा बताया है इसमें। फिर अफ्रीका है, अफ्रीका है जो सेकंड नंबर पे बड़ा महाद्वीप है। एक इकलौता ऐसा महाद्वीप है जिसमें से तीनों रेखाएँ, कर्क रेखा, विषुवत रेखा और मकर रेखा, तीनों तीनों इसी में से होके गुजरती हैं। और फिर इसमें ये बताया है कि सहारा जो रेगिस्तान है, जो विश्व का सबसे गर्म रेगिस्तान है, वो भी इसी में है। और फिर इसके बारे में जैसे जो सबसे लंबी नदी है, नील नदी है, उसके बारे में बताया है। फिर थर्ड नंबर पे ये बताया कि उत्तर अमेरिका, उत्तर अमेरिका के बारे में एक्सप्लेन किया है कि ये तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है, जो दक्षिण अमेरिका के से एक जैसे समुद्र समुद्र में जैसे कोई जगह, जैसे ऐसे ये मान लेते हैं उत्तर अमेरिका, ये दक्षिण अमेरिका, जैसे इस संकरे से भाग से जो जुड़ी हुई है, जिसका नाम है, क्या नाम है? पनामा, पनामा नहर। ये उत्तर अमेरिका और जो दक्षिण अमेरिका है, ये किससे जुड़े हुए हैं? पनामा नहर से जुड़े हुए हैं। जैसे इसमें दिखाया है कि जैसे ये उत्तर अमेरिका है, ये दक्षिण अमेरिका है, जैसे ये दिखाई है कि ये स्थल संधि है, इसको स्थल संधि को पनामा स्ट्रेट कहा जाता है, पनामा स्ट्रेट कहा जाता है। जैसे इसमें जल संधि की जब पानी का संकरा सा भाग होता है, जो बड़ी जो, जो दो, जैसे इधर भी पानी है, इधर अटलांटिक सी है, इधर पैसिफिक सी है, इन दोनों को जो जोड़ता है इसको क्या कहा जाता है? जल संधि। जल संधि के बारे में बताया है। फिर जैसे भारत और श्रीलंका के बीच में कौन सी जल संधि है, जैसे क्या नाम है इसका? पाक स्ट्रेट, जो इंडिया और श्रीलंका को ऐसे, जो इंडिया का और ये श्रीलंका का ये ऐसे वाला पार्ट है, यहाँ पर है ये पाक स्ट्रीट। और नेक्स्ट में फिर ये बताया कि जो दक्षिण अमेरिका के बारे में एक्सप्लेन किया कि दक्षिण अमेरिका दक्षिण अमेरिका जो कि अधिकांश दक्षिण गोलार्ध में ही पड़ता है, विश्व की सबसे लंबी जो पर्वत श्रृंखला है, जो कि ये ऐसे यहाँ से होके यहाँ तक जो पर्वत श्रृंखला पाई जाती है, इसका क्या नाम है? एंडीज। एंडीज पर्वत श्रृंखला इसमें पाई जाती है। और जो विश्व की सबसे बड़ी नदी, आ, लंबी नदी, लंबी नदी बोले जाए तो अफ्रीका में मिलती है, जिसका नाम क्या है? आ, नाइल बोल सकते हैं या नील कह सकते हैं। पर जब आ, जब उसके डेंसिटी की बात करी जाए, उसके घनत्व की बात करी जाए, तो दक्षिण अमेरिका में विश्व की सबसे आ, बड़ी नदी, इसका नाम क्या नाम है? अमेजन नदी पाई जाती है। और थर्ड नंबर पे जैसे आगे है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया एक क्या है? एक द्वीपीय महा महाद्वीप है, क्योंकि और ये पूरा का पूरा दक्षिण गोलार्ध में है। जैसे ये द्वीपों से बना हुआ है, इसलिए इसको जैसे ऐसे ऐसे इसकी आकृति है, जैसे नीचे भी ऐसे ही ऐसे द्वीप हैं ऐसे, तो ये आ, मतलब पूरा का पूरा द्वीपों से बना हुआ महाद्वीप है। फिर आगे बताया है कि अंटार्कटिका के बारे में, एक बहुत बड़ा महाद्वीप है जो कि पूरा दक्षिण गोलार्ध में स्थित है। दक्षिण ध्रुव पर इस महाद्वीप के मध्य में स्थित है, जो पूरा क्या कहाँ है? दक्षिण ध्रुव में ही स्थित है। जैसे हम जब मैप पे देखते हैं कि ये पूरा दक्षिण ध्रुव में ही स्थित है, तो यह हमेशा बर्फ से ढका रहता है। और जैसे इसमें जो इंडिया के जो रिसर्च स्टेशन है दो, मैत्री और भारती, मैत्री और भारती दो रिसर्च स्टेशन हैं जो कहाँ हैं? दक्षिण गोलार्ध में अंटार्कटिका के ऊपर हैं। फिर दूसरे मंडल की बात करी है, जैसे जलमंडल। जलमंडल जैसे पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। नीला ग्रह क्यों कहा जाता है? क्योंकि पृथ्वी का पृथ्वी का कितना? 71% भाग, 71% भाग पे, 71% भाग पे जल ही जल है। ओनली उनतीस प्रतिशत भाग पे ही भाग ही स्थल है। जैसे अब जो आ, क्या बोलते हैं, जैसे जल में जल के सभी रूप हैं, जैसे नदी, झील, हिमनदियाँ, भूमिगत जल, ये सभी जैसे मिला के ही 71% होता है। पर जैसे कई बार ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो टोटल जल पाया जाता है उसका कितना प्रतिशत भाग शुद्ध जल है, कितना प्रतिशत भाग अशुद्ध जल है, तो ये 97% जो 100% अगर इस 71 को 100% मान लें तो 97% भाग तो अशुद्ध जल ही पाया जाता है।
जो कि यूजेबल नहीं है, जो कि यूजेबल नहीं है। बस तीन परसेंट, ढाई परसेंट से लेके तीन परसेंट तक ही ऐसा जल होता है जो कि यूजेबल है, जो कि पोर्टेबल है, जिसको हम यूज कर सकते हैं। अब महासागरों के बारे में ही बताया है, जैसे आ, ये एक छोटा सा ऐसे ही मैप की तरह कुछ बना रखा है, जैसे उत्तर अमेरिका है, दक्षिण अमेरिका है, यूरोप है, एशिया है, अफ्रीका है, ऑस्ट्रेलिया है। फिर जैसे ये वाला भाग है, इसको क्या नाम है, इसका क्या नाम है? अटलांटिक, अटलांटिक ओशन। ये क्या है? इंडियन, एक ऐसा ओशन जिसका नाम इंडिया के नाम से ही लिया गया है, उसका नाम क्या है? Indian ocean. और ये इधर वाला भाग है और ये इधर वाला भाग है पैसिफिक, पैसिफिक ओशन। अब जैसे इसमें तीनों महासागरों के बारे में, जो मेन मेन महासागर हैं उनके बारे में जिक्र किया है कि जो प्रशांत महासागर है जो कि एक तिहाई, जैसे एशिया एक तिहाई पर था, ऐसे ही प्रशांत जो महासागर है वो भी एक तिहाई भाग को कवर करता है। और जो अभी पीछे बताया था कि मेरियाना गर्त है, जो मेरियाना गर्त है वो भी इसी का भाग है, इसी को, इसी के अंतर्गत आती है। और जो इसकी आकृति है वो एक वृत्त की तरह है, जैसे एक वृत्ताकार, लगभग वृत्ताकार आकृति है। और फिर सेकंड नंबर पे बताया कि जैसे ये प्रशांत महासागर के बारे में था, अटलांटिक महासागर है, ऐस, एक ऐसा महासागर जिसकी आकृति एस के आकार की है और दूसरा सबसे बड़ा महासागर है। अच्छा, जो प्रशांत महासागर है जैसे ऐसे है, तो इधर यूरोप है, इधर अफ्रीका है, नॉर्थ अमेरिका है, नॉर्थ अमेरिका है, साउथ अमेरिका है। तो जो इधर वाला भाग है और जो इधर वाला भाग है, यहाँ पर बहुत सारे आ, जो मछली पकड़ने के लिए बैंक्स मिलते हैं। वो क्यों मिलते हैं? यहाँ पर एक तो गर्म जल धाराएँ और ठंडी जल धा, जल धाराएँ हैं, उनका आपस में मिलन होता है, इसलिए मिलते हैं। और ये जो इसका कट है, इसका जो ये तट है, ये बहुत ही कटा छटा है, तो यहाँ पर मछली जो फिशिंग है, फिशिंग की एक्टिविटी करना बहुत ही आसान है। फिर तीसरा है हिंद महासागर। एक ऐसा महासागर जिसका नाम एक किसी देश के नाम पर, जिसका नाम किसी देश के नाम पर है, जैसे भारत के नाम पर इसका नाम है। इसकी आकृति है जैसे ऐसे सी आकृति है कि जैसे त्रिभुज आकार की आकृति है। इसमें एशिया, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया इसमें इसके किनारे पर स्थित हैं। फिर अंटार्कटिका के बारे में बताया कि जो महाद्वीप चारों ओर से दक्षिण महासागर अंटार्कटिका महाद्वीपों को चारों ओर से घेरता है। यह अंटार्कटिका महाद्वीप के उत्तर की ओर 60 डिग्री दक्षिण अक्षांश तक फैला हुआ है। जो अंटार्कटिक महासागर है ध्रुववर्तों में, जो जैसे ऊपर हमारे ध्रुववर्त हैं ऐसे ऐसे करके जैसे पृथ्वी ऐसे गोल है, तो यहाँ पर ये ऐसे वाला जो भाग है यहाँ पर ही स्थित है। उत्तरी ध्रुववर्त में को चारों ओर से के चारों ओर फैला हुआ है। अब वायुमंडल के बारे में बताया है इसमें। नेक्स्ट है जो नेक्स्ट वायुमंडल के बारे में बताया कि जो आ, जो गैसें हैं उनके बारे में बताया कि जो ऑक्सीजन नाइट्रोजन का बना, जैसे ओनली ऑक्सीजन O2 और N2 ही दोनों ही 99% हैं, और जो बाकी सभी गैसें बच गई, जैसे में एट्टी पर, सेवेंटी एट परसेंट नाइट्रोजन है और ट्वेंटी वन परसेंट ऑक्सीजन है, और जो बाकी सारी गैस बच गई वो ओनली वन परसेंट भाग में ही कवर करती हैं। फिर जीवमंडल के बारे में बताया, जैसे एक को जलमंडल मान लें, एक को स्थलमंडल मान लें और एक को वायुमंडल मान लें। तो ये जो ये वाला जो एरिया है जो कि रेड कलर से भर दिया मैंने, ये वाला एरिया है जो स्थल जल हवा, स्थल जल हवा तीनों के बीच का एक जो सीमित भाग है उसको ही क्या कहा जाता है, उसको ही जीवमंडल कहा जाता है। जो ये जो जहाँ पर ये तीनों चीजें जैसे आपस में पारस्परिक क्रिया करती हैं उसी भाग को प्रिमंडल आपस में पारस्परिक क्रिया करते हैं उसी भाग को जीवमंडल कहा जाता है। यहाँ पर हमारा फिफ्थ लेसन खत्म होता है। जय हिंद, नमस्कार।